चलिए देखते हैं क्वेश्चन आंसर। सबसे पहले हम कहानी से देखेंगे। पहला क्वेश्चन देखते हैं। बचपन में लेखक अपने मामा के गांव चाव से क्यों जाता था और बदलू को बदलू मामा न कहकर बदलू काका क्यों कहता था? इसका आंसर देखते हैं। बचपन में लेखक अपने मामा के गांव चाव से इसलिए जाता था क्योंकि लेखक के मामा के गांव में लाख की चूड़ियाँ बनाने वाला कारीगर बदलू रहता था। लेखक को बदलू काका काका से अत्यधिक लगाव था। वह ल, वह लेखक को ढेर सारी लाख की रंग बिरंगी गोलियाँ देता था, इसलिए लेखक अपने मामा के गांव चाव से जाता था। गांव के सभी लोग बदलू को बदलू काका कहकर बुलाते थे, इस कारण लेखक भी बदलू मामा न कहकर बदलू काका कहता था। चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। वस्तु विनिमय क्या है? विनिमय की प्रचलित पद्धति क्या है? वस्तु विनिमय, आंसर देखते हैं। वस्तु विनिमय में एक वस्तु को दूसरी वस्तु देकर लिया जाता था। वस्तु के लिए पैसे नहीं लिए जाते थे। वस्तु के बदले वस्तु ली या दी जाती थी। किंतु अब मुद्रा के चलन के कारण वर्तमान परिवेश में वस्तु का लेन देन मुद्रा के द्वारा होता है। विनिमय की प्रचलित पद्धति पैसा है। चलिए देखते हैं थर्ड क्वेश्चन। मशीनी युग के मशीनी युग ने कितने हाथ काट दिए हैं? इस पंक्ति में लेखक ने किस व्यथा की ओर संकेत किया है? आंसर देखिए। इस पंक्ति में लेखक ने कारीगरों की व्यथा की ओर संकेत किया है। मशीनों के आगमन के आगमन के साथ मशीनों के आगमन के साथ कारीगरों के हाथ से काम धंधा छीन गया। कारीगरों का रोजगार पैतृक काम धंधों से ही चलता था। वे पीढ़ी दर पीढ़ी अपनी इस कला को बढ़ाते चले आ रहे थे और रोजी रोटी भी चला रहे थे। मशीनों के आगमन से मानो उनके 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 मतलब कारीगरों के हाथ ही कट गए हो। मशीनों ने उनकी रोजी रोटी पर वार किया है। मशीनों ने लोगों को बेरोजगार बना दिया। चलिए देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन। बदलू के मन में ऐसी कौन सी व्यथा थी जो लेखक से छिपी न रह सकी? आंसर देखते हैं। बदलू लाख की चूड़ियाँ बेचा करता था, परंतु जैसे जैसे कांच की चूड़ियों का प्रचलन बढ़ता गया, उसका व्यवसाय ठप पड़ने लगा। अपने व्यवसाय की यह दुर्दशा बदलू के मन को बहुत परेशान करती थी। बदलू की इस बात की बदलू को इस बात की चिंता थी कि मशीनी युग के प्रभाव से उस जैसे अनेक कारीगरों को बेरोजगार का, बेरोजगारी का शिकार होना पड़ा है। अब लोग कारीगरों की कद्र न करके दिखावटी चमक पर अधिक ध्यान देते हैं। यह व्यथा लेखक से छिपी न रह सकी। फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं। मशीनी युग से बदलू के जीवन में क्या बदलाव आया? मशीनी युग से बदलू के जीवन में यह बदलाव आया, उसका व्यवसाय बंद हो गया, वह बेरोजगार हो गया। काम न करने से उसका शरीर कमज़ोर हो गया। उसके हाथों और मा उसके हाथों व माथे पर नसें उभर आई और वह बीमार रहने लगा। यहाँ हमने कहानी से क्वेश्चंस देखे। अब हम देखेंगे कहानी से आगे, जिसमें दो क्वेश्चंस हैं। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। चलिए देखते हैं कहानी से आगे सेकंड क्वेश्चन। लाख की वस्तुओं का निर्माण भारत के किन किन राज्यों में होता है? लाख से चूड़ियों के अतिरिक्त क्या क्या चीज़ें बनाई जाती हैं? आंसर देखिए, लाख की वस्तुओं का निर्माण सर्वाधिक उत्तर प्रदेश में होता है। लाख की जो वस्तुओं का जो निर्माण होता है वह उत्तर प्रदेश में होता है। लाख से चूड़ियाँ, मूर्तियाँ, गोलियाँ तथा सजावट की वस्तुओं का निर्माण होता है। हमने इस चैप्टर में शब्दार्थ देखे, खालिस्तान देखा और क्वेश्चन आंसर्स देखे। यहाँ यह चैप्टर आपका कंप्लीट होता है। कल से हम व्याकरण का चैप्टर देखेंगे, चैप्टर टू।